गरह नक्षत्र तारे और सितारे बदलते हैं अपनी चाल और आपके आचारे बताते हैं आपकी राशियों का हाल मित्रों सादर जैसी क्रिश्णू हमारी यूट्यूब चैनल में आप सभी का बहुत-बहुत स्वाग थे मैं हूँ आपके साथ आचारिधर में इंदर शास्त्री आज आपको बताने जा रहे हैं देनिक महाभाग की शाली राशियां 26 मई 2019 रहिवार का दिन है जैष्ट मास के कृष्ण पक्ष्ट की सब्तमीत थी है धनिष्टा नक्षत्र एवं कुम्ब राशि में चंदरमा बिद्दिमान रहेंगे दिशासूल की यदि हम बात करें तो पष्टिम जिसा में रहेंगे इसलिए पष्टिम जिसा की यत्रा करना नुकसान दाई माना जाएगा यदि किसी कारण वस पष्टिम जिसा की यात्रा करना बहुत ज़णा आवश्यक हो तो पाण खा करके यात्रा कर सकते हैं गरह गोचर की यदि हम बात करें तो गरहों के राजा सूरिदेव व्रिशव राशी में चंद्रमापूम्भ राशी में मंगल ग्रह मितुन राशी में बुद्ध व्रशव राशी में गुरुदेव ब्रहस्पती व्रश्चिक राशी में शुक्रमेश राशी में शनी धनु राशी में राहू मितुन एबमकेतु धनु राशी में रहेंगे इस ग्रह गोचर के नुसार मेश रशम मिथुन करक सिंग और धनू इन छे राशी वालों को मिलेगी बड़ी खुश खबरी दिन इनके लिए सबसे आती उत्र हैगा घर परिवार से संबंदे कोई खुश खबरी इनको मिल सकती है यदि अविवाहित है तो विवाह का प्रस्ताव भी इनको प्राप्त हो सकता है या घर में कोई मांगलिक कारिक्रम की योजना भी निर्मित हो सकती है साथ ही व्यापार या कार्क्षित्र से संबंदे अचानक खुशखबरी मिलने का योग इनके लिए बनने वाला है तो कुल मिलाकर कि ये जो पांच राशियां है मेश, व्रशब, मिटुन, करक, सिंग और धनु यानि इन छे राशिवालों को मिलेगी बड़ी खुशखबरी, दिन इनके लिए सबसे अतियुत्तम रहेगा तो मित्रों हमने जो ग्यानवर्धक जानकार ये आपको दी है, उसको आप अधिक से अधिक लोगों को शेयर करिएगा लाइक करिएगा, कमेंट करिएगा और यदि अभी तक आपने सबस्क्राइब नहीं किया, अभी और इसी समय सबस्क्राइब अवश्च कर लीजिए आपको और आपके परिवार को सादर जैसी कृष्ण सादर धन्यवार